हेलो दोस्तों, तो हाल ही में Darbaan मूवी ZEE5 पर रिलीज़ हुआ है, तो आज आप और हम मिलकर इस कहानी को ब्रीफली जानेंगे। ये दरअसल रविंद्रनाथ टैगोर की एक नॉवेल पे आधारित है और बात करें इसकी IMDb rating की, तो इसको IMDb की तरफ से 7.8 की बहुत अच्छी रेटिंग मिला हुआ है। कहानी शुरू होती है 1971 में धनबाद से। यहाँ पर हम देख पाते हैं नरेन बाबू को, जिनका कोयले का खदान था।
1971 में सभी कोयले की खदान को राष्ट्रीयकरण किया जा रहा था।
यानी कि इन सब का कंट्रोल सरकार के पास जा रहा था। इसीलिए नरेन बाबू अपने साथियों से मीटिंग करके मीटिंग में फैसला करते हैं कि वो बड़े ऑफिसर को कुछ रिश्वत देंगे, रिश्वत के बदले अपना खदान वापस लेने की कोशिश करते हैं। सीन अभी शिफ्ट होके दिखाता है रायचरण को, जो कि 15 साल की उम्र में नरेन बाबू के यहाँ नौकर बन के आया था। लेकिन नरेन बाबू ने कभी रायचरण को अपना नौकर नहीं समझा, बल्कि उसको अपने बेटे की तरह ट्रीट किया। जब नरेन बाबू का बेटा हुआ तब उनकी बेटा यानी अनुकूल का जिम्मेदारी भी रायचरण के ऊपर आ गया। अनुकूल का बचपन रायचरण के साथ ही गुजरा। अनुकूल के लिए वो सबसे अच्छा दोस्त और बड़ा भाई जैसे कह सकते हो, वैसा उसके लिए था। धीरे धीरे नरेन बाबू का कोयले का खदान भी उनके हाथ से चला गया और वो कुछ दिनों बाद हवेली बेच के वहाँ से चले गए। फिर 20 सालों बाद अनुकूल उस हवेली में वापस आके उसको खरीद लिया और वो रायचरण के पास जाता है और उसको अपने घर में इनवाइट करता है। तो अनुकूल को देखकर रायचरण भी बहुत खुश था और बातों बातों में हमें ये पता चलता है कि रायचरण का अभी तक कोई भी बेटा या बेटी नहीं हुआ था। फिर कुछ दिनों बाद वो हवेली पे जाता है, वहाँ पर अनुकूल के बेटे को देखकर वो खुश हो जाता है, मानो जैसे उसको अपना बेटा मिल गया हो। वो उसके साथ दिन भर खेलता है और एक दिन वो अनुकूल के बेटे को नदी के पास लेके गया था। वो बच्चे के लिए फूल लाने के लिए नदी के अंदर जाता है, लेकिन जब वो वापस आता है वो बच्चा वहाँ पे नहीं था। रायचरण पागलों की तरह उसे ढूंढता है, लेकिन वो बच्चा कहीं पे भी मिल नहीं रहा था। फिर बहुत देर बाद ढूंढते ढूंढते उसे बेबी का खिलौना और चप्पल नदी के पास वाले किनारे में मिलता है और वो सोचता है कि अनुकूल का बेटा मारा गया। यहाँ पे अनुकूल की बीबी ये बात नहीं मान रही थी, क्योंकि रायचरण का इतने सालों से कोई भी बेटा या बेटी नहीं हो रहा था, इसीलिए वो बोलती है कि तुम मेरा बच्चा चुराए हो। ऐसे ही कई महीने बीत जाते हैं। उसका मन में बच्चे की मर जाने का गिल्ट था, इसीलिए वो ठीक से ना खाना खा रहा था ना किसी से बात कर रहा था। कुछ दिनों बाद उसकी पत्नी फाइनली प्रेग्नेंट होती है, पर वो बच्चे को जन्म देते टाइम ही गुजर जाती है। अभी 2 साल बीत जाता है, लेकिन अभी भी रायचरण गिल्ट में जी रहा था और वो अपने बेटे की तरफ देखता भी नहीं था, मतलब उसको अपनाना तो दूर, उसको देखता भी नहीं था। फिर एक दिन उसका बेटा उसको चना कह के पुकारता है, क्योंकि अनुकूल का बेटा भी उसको चना कह के पुकारता था, मानो जैसे उसको अपने बेटे में अनुकूल का बेटा नजर आने लगा।
और उसके बाद वो उसका बहुत अच्छी तरह से ख्याल रखने लगा। लाइक वो अपना पेट काट काट के उसको बहुत अच्छा स्कूल में पढ़ाया और अर्ली 2000 के टाइम में उसको कंप्यूटर खरीद के दिया। उस टाइम में कंप्यूटर काफ़ी महंगा था। वो अपने बेटे को छोटा बाबू छोटा बाबू कह के बुलाता था और उसकी सारी ज़रूरत को पूरा करने का कोशिश कर रहा था। इसके लिए वो खेती के साथ साथ रात में एक पार्ट टाइम जॉब भी कर रहा था। फिर एक दिन स्कूल के बाहर उसका अपना पुराना साथी यानी नरेन बाबू का ड्राइवर उसको मिल जाता है। दोनों में खूब बातचीत होती है। तो बातों बातों में ड्राइवर उसे पूछता है तुम यहाँ पर किसके लिए आए हो? तो रायचरण बोलता है कि मैं अपने बेटे के लिए आया हूँ, यहाँ मेरा बेटा पढ़ता है। क्योंकि रायचरण के लिए वो स्कूल में अपने बेटे को पढ़ाना थोड़ा मुश्किल था, बहुत महंगा स्कूल था, इसीलिए ड्राइवर थोड़ा चौंक जाता है। फिर बातों बातों में अनुकूल की बात भी निकलता है तो रायचरण को अपना डार्क पास्ट याद आने लगता है। फिर रायचरण वहाँ से चला जाता है। फिर देर रात को रायचरण उस ड्राइवर को हैलुसिनेट कर रहा था, तुम्हारी वजह से वो बच्चा मारा गया वगैरह वगैरह, ऐसे ही वो हैलुसिनेट करता है। यहाँ पे रायचरण का जो गिल्ट कुछ सालों पहले दब गया था वो फिर वापस आ गया ड्राइवर के रूप में। फिर एक रात वो अपना जमीन वगैरह बेचकर गैंगटॉक शिफ्ट हो जाता है। ऐसे ही कुछ 5-6 साल बीत जाते हैं। वहाँ पे एक बार फिर उसका बेटा गायब हो जाता है। जब वो अपने बच्चे को ढूंढ रहा था तब हर जगह उसे वो ड्राइवर दिख रहा था और वो ड्राइवर उसे कह रहा था जो तू दूसरे के बच्चे के साथ किया वो तेरे साथ भी होगा। कुछ देर बाद वो अपने बच्चे को ढूंढ लेता है, लेकिन वो चारों तरफ अपने गिल्ट यानी वो ड्राइवर को हैलुसिनेट कर रहा था। कुछ दिन बाद वो गैंगटॉक से सीधा अनुकूल के हवेली पे जाता है और उसको बोलता है मैंने तुम्हारा बच्चा चुराया था और मैं ही तुम्हारा बेटा तुम्हें कल सौंप दूंगा। क्योंकि उसके मन में अभी भी वो गिल्ट था जो बच्चा उसकी लापरवाही के वजह से मर गया या फिर खो गया या फिर मर गया, इसीलिए वो अपने बच्चे को उनका बच्चा बता के अपने गिल्ट से आज़ाद होना चाहता था। फिर नेक्स्ट डे वो अपना बेटा को वहाँ अनुकूल के पास सौंप के चला जाता है। तो ये था इस मूवी का पूरा कहानी। इस मूवी को कहीं ना कहीं आप इमोशनली थोड़ा बहुत कनेक्ट कर पाओगे। अगर मेरा एक्सप्लेनेशन आपको पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करके जाना और ज़्यादा भी पसंद आएगा तो शेयर भी कर देना। और ऐसे ही और भी वीडियोस अवेलेबल है मेरे चैनल पे, सब्सक्राइब करके जाना, उस वीडियोस को भी देख लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.